खलो एंड वेलकम गाईज डिवाइन टारो ट्रिपल एट एक और फ्रेश टॉपिक पर रेडिंग करने जा रहे हैं जिसका टॉपिक है वर्ड यू शूप अवाइड दूइन दीज आपको इन दिनों में क्या अवाइड करना साहिए और ये जर्नल टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होगी जितना आपकी सिच्वेशन से रेजुनेट करें उतना रखिएगा जबर्दस्ती सिच्वेशन में फिट इन करने की कोशिश मत कीजेगा प्राइवेट रीडिंग के लिए नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मौझूद है टिक टॉप के बायों में भी मौझूद है परसनल रीडिंग कभी भी फ्री आफ कॉस नहीं होती नेक्स्ट मन्थ जून के फर्स्ट वीक से टारो क्लासिस का आगास कर रहे हैं अगर आपको एड्मिशन लेना हो तो परसनली मुझे अप्रोट्स कर सकते हैं ओके जी चलिए जी लड़ स्टार्ट करते हैं वो कौन सी इनर्जीज हैं वो कौन से अबस्टिकल्स हैं जिससे आपको अवोईट करना चाहिए विक्ट्री Goddess of the Moon Number 28 Number 52 The Thinking Woman Number 47 Number 11 Corn Copia Number 17 Action Number 42 To Woman Holding a Coin Materials पर काम कर रहे हैं आजकल आप बहुत जादा Number 6 Con Trick Number 34 Door to Personal Healing and Happiness Number 34 Bottom Deck में आरहे हैं फोर्ट चाक्रा आर्के एंजल राफल ओके जी आई थिंक के कार्ट्स आपको सही से विजिबल हूँ बात करें हैं हम What you should avoid doing these days आपको इन दिनों में किन चीजों से avoid करना चाहिए अगर सबसे पहले मैं आपकी energy की बात करती हूँ आप ना आजकल अपने materials पे काम करते हुए नजर आ रहे हैं अपने materials को लेके अपने finances को लेके बहुत ही जादा rushing energies के अंदर जा रहे हैं Different contracts आपके सामने आ रहे हैं Different opportunities आपके सामने आ रहे हैं तरफ जाएं Multiple options और multiple opportunities मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पर door to personal healing and happiness जबके आपको पता है कि आप इसमें से किसी भी contract को छोड़ना नहीं चाहरे तो आप से आपको avoid किस चीज़ से करना है आपने materials को multiply करने के लिए आप बिना सोचे समझे एक तो कोई contract sign ना करें जब तक आपको उसकी पूरी how now ना हो क्योंकि आप action oriented personality लग रहे हैं woman holding a coin आपने शायद आपके दिमाग पे लग गई है कि आप आपने savings करनी है आपने कोई goal है जो set किया है एक big goal जिसे कहते हैं यानि के एक बड़ा आपकी जिंदगी का target कौन copy यानि के अगर इस card को आप गौर से देखें के एक golden color की light जो है आपके materials पे और finances पे पढ़ रही है यानि के आपने बहुत rushing energies में जा रहे हैं कि या भी आपका golden time period चल रहा है जो चीजे करनी हैं आपने इसी time duration में करनी है आपको अपनी तमाम चीजों में victory चाहिए आपको अपनी तमाम चीजों में success चाहिए background noise को avoid कीजएगा traffic का shore है पीछे बहुत I am so sorry but थोड़ा सा बरदाश करना पड़ेगा goddess of the moon की energy यहाँ पर आप कुछ past के traumas ऐसे हैं जिनोंने आपको बहुत depressive energies में कर दिया with a thinking woman आप अपनी सोचों के दाएरे से बहर नहीं निकल पारे यानि के आप इस चीजों को sense ही नहीं कर पारे के आपका एक golden time period शुरू हो चुका है victory और success आपके कामों में आएगी ही आएगी बट जो आपने past के traumas देख लिये हैं उसको लेके आप अभी तक अपनी situation को heal नहीं कर सकें यानि के अपने उपर और अपनी energy के उपर जो आपका belief system है न वो डगमगा आ रहा है यानि के आपको यह है के जो भी चीजें हैं वो मैं जल्दी जल्दी ग्राप कर लूँ बट आप से कहा जा रहा है के इतनी fastest energy में नहीं जाएं इस चीज को समझ लीजें के आपके जो भी hurdles और obstacles का time था वो गुजर चुका है यह अब आपका एक golden time period शुरू है अगर आप energies starting में ही देखें तो यहाँ पर victory से आपकी energy start हो रही है और door to personal healing यानि के जो भी आप काम करेंगे अगर patiently आप चलते हैं तो आपको happiness भी मिलेगी उसमें आप heal भी होंगे आपकी तरफ success भी आएगी बट avoid क्या करना है के rushing energies में किसी भी चीज को किसी भी contract को किसी भी काम को बिना सोचे समझे action नहीं लेना उसके towards जब तक आपको उसके बारे में पूरी जानकारी ना हो यहाँ पर feminine energy बहुत जादा active है जरूरी नहीं है कि यह female के अंदर ही होती है बाद दफ़ा male personality के अंदर भी feminine energy होती है जो के चीजों को multiply करने की ability रखती है अब अगर मैं इसको और मज़ीद extend करती हूँ के what you should avoid doing these days आपको इन दिनों में क्या avoid करना चाहिए एक तो मेरे तमाम dacks उपर नीचे हो जाते हैं please divine praise universe please give me a right predictions for my viewers what you should avoid doing these days एक तो मैंने जगा चेंज की है तो सारे गाड़ी वाले बद्दर वाले सब में जब ही गुजरना होता है जब मैं on reading होती हूँ ओके जी what you should avoid doing these days guidance consciousness the rebel the fool the master क्या करना जा रहे है आप participation experiencing the last one is transformation देखें आपने अपनी लाइफ का जो transformation period देखा है ना उसके बहुत अरसे के बाद जाके अब आपकी लाइफ में celebration moments आए हैं अगर आप अपने past की energies को और आज की energies में comparison करते हैं ना तो आप अपनी journey से बहुत आगे निकल चुके हैं वज़ा क्या रही है कि आपने अपने बुरे वक्त में guidance को follow किया किसी guider की, advisor की, mentor की और अगर नहीं किया है और अभी आप इस situation में हैं कि आप आगे की तरफ बढ़ना चाहरे हैं तो बहुत जरूरी है कि आप किसी guider, advisor, mentor की guidance लेके आगे की तरफ बढ़ें ऐसा नहीं है कि आपका mind master नहीं है आप already एक master mind personality है बट कुछ situation में आप बागी हुए में rebellious हुए में यानि कि कुछ चीजों में आप new beginning जान बूच के करना चाहरे हैं आप ना चाहते हुए भी आप लोगों से rebellious मुझे नजर आ रहे हैं क्योंकि आपनी life का जो lesson learn किया है इससे आपने बहुत कुछ सीखा है आप ना चाहते हुए भी लोगों का victim part बन गए participation का card है और experience का और फिर major transformation का card है यानि के जो lesson आपको learn नहीं भी करने थे उसका भी आप part बनें और अब आप इन तमाम चीजों से निकल के new beginnings की तरफ जा रहे हैं दफूल की energy बट आपको avoid क्या करना है rebellious ना हो बागी होके ना करें अपना participation अपना contribute रखें तमाम चीजों के अंदर part 1 है इसको यहीं पर wind up करते हैं part 2 से इसको extend करते हैं अपना बहुत ख्याल रखिएगा take care and bye bye करते हैं करते हैं